गुड मॉर्निंग, नमस्कार। देखिए, मैं आज हिस्ट्री की वीडियो लेके आया हूँ। तो हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद मैं पीछे जो गवर्नर जनरल हैं उनके रिस्पेक्ट में जो काम हुए हैं उन्हें मैं चर्चा कर रहा हूँ। मैं अठारह सौ सत्तावन तक ले जाऊँगा गवर्नर जनरल को। उसके बाद जो भी विद्रोह हुए हैं, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह या उससे पहले या उसके बाद, उन सब का कलेक्शन करके फिर हम आधुनिक भारत में पूरी तरह प्रवेश कर जाएंगे। तो आप देख रहे होंगे हमने यहाँ पे गवर्नर जनरल की स्लाइड्स पे डिस्कस कर रहा हूँ। लिखा हुआ है भारत के गवर्नर जनरल और वाइसराय। ठीक होगी बात। एक्चुअल में गवर्नर जनरल भारत के लिखे हैं, इससे पहले हम लिखेंगे बंगाल के गवर्नर, फिर हम बोलेंगे बंगाल के गवर्नर जनरल, अगर सही से इसे पढ़ा जाए, ठीक बात है। फिर हम पढ़ेंगे भारत के गवर्नर जनरल और फिर भारत के वाइसराय। तो शुरुआत होती है नंबर एक बंगाल के गवर्नर से, नंबर दो होती है बंगाल के गवर्नर जनरल से, नंबर तीन होती है भारत के गवर्नर जनरल से, और नंबर चार होती है भारत के वाइसराय। तो ये क्रम रहेगा हमारा पढ़ने का। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले पहले इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। लिखा भारत के गवर्नर जनरल तथा वाइसराय, हेडिंग लिखा है पीछे वाला। देखिए, अब कह रहा भारत में जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्ति होती थी वो गवर्नर जनरल प्रधान पद होता था भारत में, और ये पद केवल अंग्रेजों के लिए ही सुरक्षित था, इस पर भारतीय नियुक्त नहीं होगा। आज़ादी के बाद ही पहली बार भारतीय इस पद पर नियुक्त होंगे। Governor general of the presidency of Fort William नाम से एक कार्यालय बनाया जाएगा जो कि सत्रह सौ तिहत्तर में सर्जित किया जाएगा। ठीक होगी बात। तो हम शुरू करते हैं। अठारह सौ अट्ठावन तक गवर्नर जनरल की नियुक्ति ईस्ट इंडिया कंपनी के डायरेक्टर करते रहेंगे। डायरेक्टर का क्या स्ट्रक्चर था, मैं आपको जब चार्टर एक्ट्स पढ़ाऊंगा तब मैं डिस्कस करूंगा क्या क्या डायरेक्टर्स कौन होते थे, board of director, board of proprietor, वो हम वहां डिस्कस कर लेंगे। अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हो गया उसके बाद इनकी नियुक्ति ब्रिटिश सम्राट द्वारा होने लगी, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दिया जाएगा। ठीक होगी बात। उन्नीस सौ सैंतालीस तक मैं भारत और पाकिस्तान की आज़ादी तक वाइसराय की पदवी को हटा दिया जाएगा जैसे ही हमें आज़ादी मिलेगी। और दोनों डोमिनियन, डोमिनियन दोनों मतलब दोनों देशों में गवर्नर जनरल का कार्य तब तक, कार्यालय तब तक रहेगा 1950 तक तो रहेगा भारत में और 1956 तक रहेगा आपके पाकिस्तान में, जब तक वो गणतंत्र नहीं बन जाते। गणतंत्र बनने का मतलब है वहाँ पर राष्ट्रपति का पद सर्जित होगा, राष्ट्रपति का चुनाव हो जाएगा तो राष्ट्रपति को प्रथम व्यक्ति घोषित किया जाएगा देशों का। तो जब राष्ट्रपति का पद सर्जित हो जाएगा तो वो देश क्या हो जाएगा, गणतंत्र हो जाएगा और गवर्नर जनरल जैसे पदों को समाप्त कर दिया जाएगा। ठीक होगी बात। चलिए सबसे शुरुआत करते हैं हम लॉर्ड क्लाइव से। आप देख रहे होंगे लॉर्ड क्लाइव सत्रह सौ सत्तावन और सत्रह से साठ और पैंसठ से सड़सठ, इसका दो कार्यकाल है। ठीक होगी बात। देखिए इसके कार्य में, कार्यों में मैं पहले जो चर्चा कर चुका हूँ पिछली वीडियो में, उनको केवल मैं इंट्रोडक्शन दूंगा, डिटेल नहीं बताऊंगा, और जो टॉपिक रह गए हैं उनका मैं आपको विस्तार से समझाने की कोशिश करूंगा। तो लिखा हुआ Lord Clive East India Company द्वारा नियुक्त भारत में पहला गवर्नर था। ये गवर्नर जो था कहाँ का था, बंगाल का था। ठीक होगी बात, बंगाल का गवर्नर था। लिखा हुआ है सत्रह सौ सत्तावन में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इसे बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था। चलिए लॉर्ड क्लाइव की विशेषता क्या, लॉर्ड क्लाइव को ही भारत में अंग्रेजी शासन का जन्मदाता माना जाता है। ठीक होगी बात। इसने क्लाइव ने द्वैत शासन प्रणाली को बंगाल में लागू किया था, जो सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ बहत्तर तक रहेगी। ये अपने दूसरे कार्यकाल में आएगा और दूसरे कार्यकाल में सत्रह सौ पैंसठ में एक संधि करेगा, इलाहाबाद की संधि। इलाहाबाद की संधि दो संधि होंगी एक्चुअल में, नाम एक ही होगा और एक होगी अवध के सम्राट से और एक होगी मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय से। तो उसी संधि के द्वारा ये क्या करेगा, दीवानी और निजामत का कार्य ले लेगा। मैं पिछली वीडियो में आपको सारा समझा चुका हूं। तो दीवानी और निजामत का कार्य लेने के बाद कंपनी क्या करेगी, भारतीय शासकों का मुखौटा बनाकर रखेगी, यानी कि उत्तरदायित्व भारतीयों का सिद्ध कर देगी और पीछे से पर्दे के पीछे से सत्ता अपने पास रखेगी। इस प्रकार सत्ता के दो केंद्र हो जाएंगे, एक नाम मात्र की जो कि भारतीय होंगे और एक पर्दे के पीछे से जो वास्तविक होगी। यही द्वैत शासन प्रणाली है, मैं आपको पहले बता चुका हूं और डिस्कस भी कर चुका हूं। ठीक है, क्लाइव के बाद जो द्वैत शासन प्रणाली के अंदर गवर्नर रहेंगे कि रहेंगे वेलेस्ली, सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक रहेंगे, और दूसरे रहेंगे कार्टियर सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ सत्तर में रहेंगे। एक बार पेपर में क्वेश्चन पूछा गया, मैंने आपको पहले भी कहा था कि द्वैत शासन प्रणाली का नकारात्मक प्रभाव शीघ्र ही पांच साल में प्रकट होगा और सत्रह सौ सत्तर में बंगाल का अकाल पड़ेगा। पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था, जिस समय बंगाल का अकाल पड़ा सत्रह सौ सत्तर में, उस समय बंगाल का गवर्नर कौन था, तो कार्टियर। कार्टियर का आप काल देख पा रहे होंगे सत्रह सौ उनहत्तर से सत्रह सौ बहत्तर है। इसी के समय में बंगाल का अकाल पड़ा था। तो चलिए, पलासी पहले मैंने आपको कहा कि ये दो कार्यकाल में आएगा, सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ। तो पलासी के युद्ध में लॉर्ड क्लाइव का नेतृत्व रहेगा। इसके और भी कुछ मैं आपको क्वेश्चन बता देता हूँ क्लाइव के, जो हमें देखने चाहिए। देखिए, स्लाइड खाली है। देखिए, ये जो क्लाइव जो है, एक ब्रिटिश साम्राज्य का हीरो बनकर कब उभरा? सत्रह सौ इक्यावन में। आप कहेंगे सत्रह सौ इक्यावन में क्या हुआ था? सत्रह सौ इक्यावन में भारत में दूसरा ओंगल फ्रांसीसी संघर्ष चल रहा था। तो दूसरे ओंगल फ्रांसीसी संघर्ष में फ्रांस ने दबाव बना रखा था डुप्ले के नेतृत्व में और मद्रास को घेर रखा था। तो क्लाइव उस समय बुद्धिमत्ता दिखाएगा और सत्रह सौ इक्यावन में क्लाइव के द्वारा अर्काट का घेरा डाला जाएगा। अर्काट का घेरा होगा आपका कर्नाटक का। अर्काट का घेरा डालने पर फ्रांसीसी क्या करेंगे, अपनी सेना को मद्रास से हटा देंगे, कम कर देंगे और अर्काट को बचाने जाएंगे। और फ्रांसीसी यहाँ अर्काट पे भी हार जाएंगे और मद्रास भी नहीं जीत पाएंगे। तो ये दोहरी शिकस्त लगेगी डुप्ले को, डुप्ले की नीति फेल हो जाएगी और डुप्ले को भारत से हटा दिया जाएगा, गवर्नर जनरल और बना हटा दिया जाएगा फ्रांसीसी कंपनी द्वारा, उसे वापस फ्रांस बुला लिया जाएगा। और यहीं से जो आपका क्लाइव है वो हीरो बनके उभरा था। ठीक बात है। क्लाइव के समय के एक दो क्वेश्चन पेपर में जो आए हैं मुझे वो देख लेने चाहिए, मैं आपको बता देता हूँ। पहला क्वेश्चन मेरा क्लियर हो गया, ठीक होगी। दूसरा क्वेश्चन की बात करूं तो क्लाइव के समय ना एक विद्रोह हुआ था जिसका नाम था श्वेत विद्रोह। आप कहेंगे श्वेत विद्रोह मतलब, श्वेत का मतलब अंग्रेज, तो भारत में रहने वाले अंग्रेज अधिकारी कर्मचारियों ने एक विद्रोह किया था। वो क्या था वो हमें देख लेते हैं। देखिए, पहले क्या होता था, जितने भी अंग्रेज सैनिक भारत में नियुक्त होते थे उन्हें वेतन मिलता था, लेकिन अगर कोई युद्ध होता था तो युद्ध के समय इन्हें दोहरा भत्ता मिलता था। दोहरा भत्ता आप समझ गए होंगे, ये एक युद्ध भत्ता भी मिलता था। ठीक है, एक तो वेतन हो गया और एक युद्ध का भत्ता मिलता था। आज भी अगर भारतीय सैनिकों को किसी विशेष अभियान पर भेजा जाता है तो उन्हें दोहरा भत्ता दिया जाता है। चलिए, तो आप देखेंगे बंगाल में मीर जाफर गवर्नर बनेगा। मीर जाफर क्या करेगा, सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ तक जब मीर जाफर रहेगा तो मीर जाफर क्या करेगा, इस दोहरे भत्ते को सामान्य काल में भी दिया जाने लगेगा। सामान्य काल का मतलब है इनके वेतन का अंग बना देगा और इन्हें दोहरा भत्ता मिलने लगेगा कर्मचारियों को। बिल्कुल ठीक बात है। अब दोहरा भत्ता मिलने लगेगा कर्मचारियों को तो बाद में ये आदेश हो जाएंगे सत्रह सौ तिरसठ में कि दोहरा भत्ता समाप्त किया जाए। तो दोहरा भत्ता समाप्त करने के आदेश सत्रह सौ तिरसठ में हो गए। तो आप कहेंगे सत्रह सौ तिरसठ में दोहरा भत्ता समाप्त करने के आदेश हुए तो क्लाइव तो उस समय था ही नहीं। क्लाइव तो देखिए दोबारा कब आया था, सत्रह सौ पैंसठ में आया था। लेकिन इन आदेशों का अनुपालन नहीं हो रहा था, तो क्लाइव ने आते ही अनुपालन करवाया दोहरे भत्ते को हटाने का।
ठीक बात है। तो क्लाइव ने जैसे ही दोहरा भत्ता हटाया तो यहाँ के कर्मचारियों ने विद्रोह कर दिया, उसे ही श्वेत विद्रोह कहते हैं। क्लाइव की बुद्धिमत्ता से ये विद्रोह दबा दिया गया। ठीक होगी बात। तो आप देख सकते हैं ये था दोहरा भत्ते को लेकर के जो विद्रोह हुआ था, श्वेत विद्रोह। यूपी पीसीएस में पूछा गया था श्वेत विद्रोह किसके समय में हुआ। एक आगे भी होगा श्वेत विद्रोह, जो पहला हुआ है मैंने वो आपको बता दिया है। उसके अलावा क्लाइव के समय की एक और बात देख लेते हैं। क्लाइव क्या करेगा? क्लाइव जो है कंपनी के कर्मचारी ना अपना निजी व्यापार करते थे, नियुक्त तो हो रखे कंपनी की तरफ से, और क्या करते, निजी व्यापार करते। यहाँ के नवाबों से उपहार लेते, दुनिया भर के उपहार लेते। तो इससे ना प्रशासन में बहुत ज्यादा भ्रष्टाचार था। इस भ्रष्टाचार को हटाने के लिए क्लाइव ने क्या किया, क्लाइव ने ये दोनों के दोनों बंद कर दिए। ठीक बात है, निजी व्यापार भी बंद कर दिया और उपहार लेना भी क्या कर दिया, बंद कर दिया। तो इसको लेकर के कर्मचारी जो है नाराज हो गए। अब क्लाइव ने इसका विकल्प खोजा, वो विकल्प मैं आपको बता देता हूँ, यूपीपीसीएस में क्वेश्चन आया हुआ है। क्या था, क्लाइव ने सोसाइटी फॉर ट्रेड की स्थापना की। आप कहेंगे सोसाइटी फॉर ट्रेड क्या मतलब है इसका? सोसाइटी फॉर ट्रेड एक, एक ग्रुप बनाया गया और जिसको दिया गया अधिकार कि ये सोसाइटी फॉर ट्रेड नमक, सुपारी और तंबाकू का व्यापार करेगी। सोसाइटी फॉर ट्रेड नमक, सुपारी और तंबाकू का व्यापार करेगी। तो अब ये क्या करती थी सोसाइटी फॉर ट्रेड, ये जहां उत्पादन होता था वहां से माल खरीदती थी नमक, सुपारी और तंबाकू का, और उसे ले जा करके दुकानदारों को बेचा करती थी। तो इसमें क्या करते थे, ये पैसा कमाते थे। अब ये पैसा जो कमाते थे उस पैसे को कंपनी के कर्मचारियों और अधिकारियों में बांटा जाता था, क्योंकि इन्हें निजी व्यापार बंद कर दिया, उपहार लेना बंद कर दिया, तो कर्मचारियों को जो नुकसान हुआ उसकी भरपाई सोसाइटी फॉर ट्रेड के द्वारा की गई। एक्चुअल में सोसाइटी फॉर ट्रेड एक तरह की संगठित लूट थी। ठीक बात है, मतलब कहीं ना कहीं कर्मचारियों के गलत कार्य को संगठित किया गया इसके द्वारा। ठीक होगी बात। बाद में सत-, इंग्लैंड की सरकार इसे मना कर देगी और सत्रह सौ अड़सठ में सोसाइटी फॉर ट्रेड पूरी तरह से बंद हो जाएगी। तो ये क्लाइव के समय की यूपी पीसीएस में आया हुआ दो बार क्वेश्चन, एक तो कि सोसाइटी फॉर ट्रेड किसने बनाई, दूसरा सोसाइटी फॉर ट्रेड को किसके व्यापार का एकाधिकार दिया गया था, नमक, सुपारी और तंबाकू के व्यापार का एकाधिकार दिया गया था। ये वस्तुएं भी पूछी गई हैं। ठीक है, तो आप देख पा रहे होंगे। चलिए, उसके अलावा क्लाइव के समय मैंने आपको बताया आ, आ, क्या हुआ था। इसने दोहरा प्रशासन जो लागू किया था, द्वैत शासन, उससे बड़ी दिक्कतें हुई थी, तो इसकी बड़ी आलोचना हुई है। क्लाइव की कहीं तारीफ भी हुई है, कहीं आलोचना भी हुई है। तो के एम पणिकर, होंगे। के एम पणिकर ने क्या बोला है क्लाइव के काल को? सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ बहत्तर द्वैत शासन को इसने बोला है, डाकुओं का राज्य बोलकर संबोधित किया है कि भाई क्लाइव का शासन में जो द्वैत शासन था वो डाकुओं का राज्य था। ठीक होगी बात। एक क्वेश्चन ये भी हो गया। एक व्यक्ति और होगा जिसका नाम होगा बर्क। बर्क ने क्या किया है वो देख लेते हैं। बर्क ने क्लाइव को कहा है बड़ी बड़ी नींवें रखने वाला। क्लाइव को कहा है उसने, तारीफ की है क्लाइव की बर्क ने। तो ये दो कथन क्लाइव के लिए इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। मैं आगे चलता हूँ, मेरे ख्याल से क्लाइव के सभी क्वेश्चन हो गए हैं, बाकी आप जोड़ के पढ़िएगा। पीछे हमने इलाहाबाद की संधि वगैरह को डिस्कस किया मैंने पिछली वीडियो में, तो आप वो देखिएगा। मैं अगले गवर्नर पे चलता हूँ। चलिए अब बंगाल के गवर्नर जनरल आप देख पा रहे हैं, क्लाइव जो है बंगाल का गवर्नर था। अब बाद में क्या हो जाएंगे, ये बंगाल के गवर्नर जनरल बन जाएंगे। कैसे हम देखते हैं। देखिए वारेन हेस्टिंग्ज की अगर जो मैं बात करूं तो मैं आपको एक चीज बता देता हूं। वॉरेन वारेन हेस्टिंग्ज जो है ये सत्रह सौ बहत्तर से चौहत्तर तक क्या रहेगा, ये बंगाल का गवर्नर रहेगा। ठीक बात है। क्लाइव के बाद ये क्या बनेगा, बंगाल का गवर्नर बनेगा सत्रह सौ बहत्तर से सत्रह सौ चौहत्तर तक। ठीक है। रेगुले उसके बाद इसके समय में रेगुलेटिंग एक्ट आएगा और रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा लिखा हुआ है सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया जाएगा। तो बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल के रूप में वारेन हेस्टिंग्ज आएगा। वारेन हेस्टिंग्ज क्या करेगा, सबसे पहले ये द्वैत शासन प्रथा को समाप्त कर देगा। ठीक बात है। और प्रत्येक जिले में फौजदारी और दीवानी अदालतों की स्थापना करेगा। अभी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा इसके समय में, पहले मैं इसके क्वेश्चन देख लूं क्या क्या है यहाँ पे, फिर उन्हें एक्सप्लेन करता हूँ। आ, मैंने कहा सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट आएगा। सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा ही सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में हाई कोर्ट की स्थापना होगी। ठीक बात है। कलकत्ता लॉर्ड एलिजा इम्पे पहले न्यायाधीश होंगे कलकत्ता हाई सुप्रीम कोर्ट के। आ, सुप्रीम कोर्ट उच्चतम न्यायालय है एक्चुअल में, ये उच्चतम न्यायालय बोला जाएगा। उच्चतम न्यायालय इस सेंस में बोला जाएगा क्योंकि भारत में सबसे ऊंचा न्यायालय का दर्जा दिया गया था इसे, इसलिए इसे उच्चतम न्यायालय कहा गया था उस समय। ठीक होगी बात, तो आप देख सकते हैं। चलिए आगे चल रहा हूं। हेस्टिंग ने बंगाली ब्राह्मण नंद कुमार पर झूठा आरोप लगाया और उसे फांसी की सजा दी। बिल्कुल ठीक बात है। मेरे को इससे पहले एक चीज और बतानी पड़ेगी, इसलिए मैं अगली स्लाइड में बताता हूँ। पहले मैं यहाँ पर देख लेता हूँ नंद कुमार का केस मैं अभी समझाता हूँ। देखिए क्लाइव के समय पहला और दूसरा ओंगल मराठा युद्ध हुआ। बिल्कुल ठीक बात है, मैं आपको बता चुका हूँ। पहला ओंगल मराठा युद्ध सत्रह सौ पिचहत्तर से सत्रह सौ बयासी और दूसरा ओंगल मराठा युद्ध दूसरा ओंगल मराठा युद्ध नहीं, दूसरा ओंगल मैसूर युद्ध है, ठीक बात है, ये मैसूर है, दूसरा ओंगल मैसूर युद्ध, ठीक होगी बात, और दूसरा ओंगल मैसूर युद्ध होगा। दूसरा ओंगल मैसूर युद्ध भी वारेन हेस्टिंग्ज के समय 1780 से सत्रह सौ चौरासी में होगा, ठीक है। तो पहला ओंगल मराठा युद्ध हुआ और दूसरा ओंगल मैसूर युद्ध हुआ। हम जानते हैं ओंगल मराठा युद्ध जो है सालबाई की संधि सत्रह सौ बयासी में समाप्त होगा, जबकि दूसरा ओंगल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी मंगलोर की संधि से समाप्त होगा। अगर आपको इनकी डिटेल जाननी है तो पिछली वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल पढ़ा चुका हूँ पूरी क्लास की, तो आप देख सकते हैं मैंने वो उसमें थंबनेल लगा हुआ है किसमें ओंगल मैसूर युद्ध है और किसमें ओंगल मराठा युद्ध है। अब आप जब दोबारा वीडियो को सुने उसे तो आप इसी रिस्पेक्ट में सुने कि हम किस गवर्नर के एक समय में उसे सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं। चलिए आगे चलता हूं मैं। हेस्टिंग के समय सत्रह सौ चौरासी में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना हुई, बिल्कुल ठीक बात है। इसके संस्थापकों को भी मैं पिछली वीडियो में बताया था, विलियम जॉन्स थे इसके संस्थापक, और ये स्थापना हो रही है वारेन हेस्टिंग्ज के समय। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का मुख्य उद्देश्य क्या था? भारतीय ग्रंथों का और फारसी ग्रंथों का अंग्रेजी में अनुवाद करना था, तो इसी के समय हुआ था ये, ठीक बात है। हेस्टिंग के समय बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बना था, मैं आपको भी बताता हूँ क्या था ये। चलिए, कलकत्ता मदरसा, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। हेस्टिंग के समय कलकत्ता में पहला मदरसे की स्थापना की गई थी शिक्षा के क्षेत्र में, आप जानते हैं, ठीक बात है। जोनानाथ डंकन ने बनारस संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी। आप सन में मत जाइएगा, केवल इसे याद कीजिएगा, जोनानाथ डंकन ने, ये इसके अलावा कुछ नहीं आता। चलिए, वारेन हेस्टिंग्ज के समय हमने कहा कि वारेन हेस्टिंग्ज जो है बंगाल का गवर्नर जनरल बना रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर का, ठीक है। दोबारा इसके समय में पिट्स इंडिया एक्ट आएगा सत्रह सौ चौरासी में, और वारेन हेस्टिंग्ज के समय ही आएगा, और इसके द्वारा इंग्लैंड में बोर्ड ऑफ कंट्रोल की स्थापना होगी। मैं आपको समझाऊंगा बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या होता है जब मैं आपको ये एक्ट्स पढ़ाऊंगा, तो आप देख लीजिए। पिट्स इंडिया एक्ट के विरोध में इस्तीफा देकर वारेन हेस्टिंग्ज वापस चला जाएगा। वारेन हेस्टिंग्ज के ऊपर मुकदमा चलेगा, ठीक बात है, इंग्लैंड की संसद में, और इंग्लैंड की संसद में ही मुकदमा चलाएंगे बर्क, ये बर्फ नहीं है बर्क है ये, है ना। बर्क द्वारा महाभियोग चलाया जाएगा, सत्रह सौ अट्ठासी से सत्रह सौ पचानवे तक चलेगा, परंतु आ, आ, अंत में आरोपों से मुक्त कर दिया जाएगा वारेन हेस्टिंग्ज को। तो वारेन हेस्टिंग्ज के मैं दो चार क्वेश्चन और बता देता हूं आपको, फिर मैं आपको और अच्छे से समझा पाऊंगा। देख लेते हैं। देखिए, वारेन हेस्टिंग्ज के समय अगर आपको याद हो तो आ, मैं दूसरा पेन से बताता हूं आपको। देखिए, वारेन हेस्टिंग्ज के समय एक तो दोहरा शासन समाप्त हुआ। इसका मतलब क्या आप जानते हैं? दोहरा शासन समाप्त, दोहरा शासन समाप्त हुआ, इसका मतलब आप जानते हैं क्या हुआ? इसका मतलब है दोहरा शासन समाप्त होने का मतलब है कि भाई साहब अब जो है दोहरे शासन में कंपनी जो है अप्रत्यक्ष शासन कर रही थी, भारतीयों को मुखौटा बना रखा था। अब कंपनी ने, वारेन हेस्टिंग्ज ने आकर के प्रत्यक्ष शासन शुरू किया। ठीक बात है। तो आपसे पूछे कि ब्रिटिश कंपनी ने प्रत्यक्ष शासन की शुरुआत कब की थी, तो जैसे ही दोहरा शासन समाप्त होगा तो वारेन हेस्टिंग्ज जो है ये जो मुखौटे बना रखे थे भारतीयों के, इन्हें उतार देगा और प्रत्यक्ष शासन की शुरुआत कर देगा। ठीक बात है। तो प्रत्यक्ष शासन की शुरुआत बंगाल, बिहार, उड़ीसा के क्षेत्र में जो दोहरा शासन था उसको समाप्त करके की गई। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर जो मैं आऊं तो एक केस है मुन्नी बेगम का, वो मैं आपको बताता हूं कौन है मुन्नी बेगम, तो आप समझ जाएंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूं। ठीक है, देखिए मुन्नी बेगम का क्या केस है, मैं पहले लिख देता हूं। मुन्नी बेगम, मुन्नी बेगम जो है देखिए अवध का नवाब था, अवध के नवाब की विधवा थी ये, है ना। तो हुआ क्या, अवध के नवाब की मृत्यु हो गई थी, तो उनका जो लड़का था उसका नाम था मुबारिकुद्दौला। ठीक बात है, क्या नाम था? मुबारिकुद्दौला। अब मुबारिकुद्दौला अल्पवयस्क था, कितनी कम उम्र का था, तो इसे हम क्या बोलेंगे, ये अल्पवयस्क था। तो अल्पवयस्क था, इसने मुन्नी बेगम ने कहा कि मुबारक दौला की मुझे संरक्षिका बना दीजिए। तो इसने संरक्षिका बनाया, किसने? वारेन हेस्टिंग्ज ने संरक्षिका बनाया। ठीक बात है। अब नंद कुमार नाम के व्यक्ति ने वारेन हेस्टिंग्ज पर आरोप लगाया कि उसने मुन्नी बेगम को मुबारक दौला के संरक्षिका बनाने के लिए साढ़े तीन लाख रुपए की रिश्वत ली थी। यानी कि मुन्नी बेगम ने साढ़े तीन लाख रुपए की रिश्वत वारेन हेस्टिंग्ज को दी थी और तब वारेन हेस्टिंग्ज ने मुन्नी बेगम की को संरक्षिका बनाया था। इसको लेकर के नंद कुमार ने सबूत पेश किए, लेकिन वो उसके सबूत तो हल्के पड़ गए, क्योंकि जो उसने सबूत पेश किए थे ना, जिनके नाम से उनने साइन करा रखे थे आपके नंद कुमार ने, लेकिन गवर्नर जनरल ने उन्हें झूठा साबित कर दिया, बल्कि गवर्नर जनरल ने नंद कुमार पर ही और कई केस लगा दिए और अंत में नंद कुमार को फांसी दे दी गई। कहते हैं इसमें सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश थे एलिजा इम्पे, एलिजा इम्पे भी मिले हुए थे, वो वारेन हेस्टिंग्ज के अच्छे मित्र थे। ठीक होगी बात। तो नंबर एक बात। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता हूँ। इसी से संबंधित दूसरे क्वेश्चन की अगर जो मैं चर्चा करूँ तो हम देख लेते हैं। चलिए कहाँ गया, ये रहा। अगर जो मैं इसी से संबंधित दूसरे क्वेश्चन पे चर्चा कर लेता हूँ तो क्या है दूसरा क्वेश्चन। देखिए मुगल सम्राट जो है आप जानते हैं इलाहाबाद की संधि हुई थी बक्सर के युद्ध के बाद। मैं बक्सर के युद्ध की पूरी वीडियो आपको पढ़ा चुका हूँ। बक्सर के युद्ध के बाद क्या हुआ था, सत्रह सौ पैंसठ में पैंसठ में इलाहाबाद की संधि हुई थी। आपको याद है इलाहाबाद की संधि के तहत क्या हुआ था? मुगल सम्राट जो है अंग्रेजों के अधीन आ गया था। आपने पढ़ा भी होगा। मुगल सम्राट किसके अधीन आ गया था? अंग्रेजों के अधीन आ गया था। ठीक है, तो अंग्रेजों के अधीन आ गया था और उसकी पेंशन बांध दी थी इन्होंने 26 लाख रुपए। ठीक है, लेकिन हुआ क्या, सत्रह सौ इकहत्तर बहत्तर में मराठों ने आक्रमण किया और मुगल सम्राट को इलाहाबाद से उठा करके वापस दिल्ली की गद्दी पर बैठा दिया। ठीक बात है, दिल्ली की गद्दी पर। अब मराठों ने गद्दी पर बैठाया था, मैं आपको मराठा में सारा पढ़ा चुका हूं, किसे? मुगल सम्राट, मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को। तो अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने मुगल सम्राट की पेंशन बंद कर दी। उन्होंने कहा अब तुम मराठों के अधीन है तो हम तेरी पेंशन नहीं देंगे। ठीक बात है। अब पेंशन बंद करने के बाद मुगल सम्राट कहाँ रहता था? मुगल सम्राट रहता था इलाहाबाद और कारा के क्षेत्र में। तो वारेन हेस्टिंग्ज ने क्या किया, वारेन हेस्टिंग्ज ने इलाहाबाद और कारा के क्षेत्र वापस अवध को बेच दिए। अवध से लिए थे, अवध को बेच दिए कितने? पचास लाख रुपए में। तो देखिए पैसा ही पैसा बटोरने की कोशिश कर रहा है ये। ठीक बात है। उसके बाद मैं नेक्स्ट चलता हूँ और वारेन हेस्टिंग्ज के मैं आपको न्यायिक सुधार बताता हूँ। देखिए भारत में अंग्रेजों के समय जो न्यायिक सुधार की नींव पड़ी है वो वारेन हेस्टिंग्ज के समय ही पड़ी है। तो पीछे हमने पढ़ा, आप देखिए पीछे अगर आपको याद हो तो हमने देखा था कि हमने यहाँ पर देखा कि वारेन हेस्टिंग्ज के समय ये रहा फौजदारी और दीवानी अदालतों की स्थापना हुई थी। अब क्या थे फौजदारी और दीवानी अदालत, उसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप देख लीजिए। इसने क्या किया था, सत्रह सौ बहत्तर में जिले में दीवानी और फौजदारी अदालत बनाई थी। कौन सी? दीवानी और फौजदारी। ठीक है। अब क्या किया था, जो जिला दीवानी अदालत होती, दीवानी का मतलब होता है आर्थिक मामले। आर्थिक मामलों में आ, कलेक्टरों को सारे अधिकार दे दिए थे। कलेक्टरों को क्या कर दिया था, कलेक्टर ही न्यायाधीश बन गए थे। और कलेक्टर क्या करते थे, कलेक्टर सारे आर्थिक मामले देखते थे। ठीक है, पाँच सौ रुपये तक के मामले कलेक्टर देखते थे। पाँच सौ रुपये से ऊपर के मामलों के लिए अदालत थी जिसका नाम था सदर दीवानी। ठीक बात है। तो जिले के न्यायालय हो गए कलेक्टर के अधीन और जिले न्यायालय के ऊपर हो गई सदर दीवानी अदालत। इसके अंदर गवर्नर जनरल और उसकी परिषद न्याय करती थी। तो ये तो दीवानी अदालत की शुरुआत की उसने और ढांचा बनाने का प्रयास किया, आप जानते हैं तो आप समझ गए होंगे। इसी तरह फौजदारी अदालत भी होती थी। ठीक बात है। जिले की फौजदारी अदालत बनाई गई, जिला फौजदारी अदालत। जैसे जिला दीवानी थी ऐसे जिला फौजदारी थी। यहाँ पर भारतीय न्यायाधीश होता था जिला फौजदारी अदालत में, और इनकी सहायता के लिए मुफ्ती और काजी होते थे। ठीक होगी बात। और जिला फौजदारी अदालत में मुस्लिम कानून लागू होता था, अंग्रेजों के समय ही प्रावधान किया गया था, मुस्लिम कानून लागू होता था। अब जिला फौजदारी अदालत से ऊपर अपील कहाँ होगी? ऊपर होती थी सदर निजामत। जैसे सदर दीवानी थी वैसे ही सदर निजामत थी। ये भी गवर्नर जनरल और उसकी परिषद के अधीन होती थी और इसमें सहायता के लिए काजी और मुफ्ती सहायता करते थे। ठीक होगी बात। तो ये मैंने इसका बता दिया आपको दीवानी और फौजदारी अदालत का। इसके अलावा एक और चीज़, कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, आपको याद है? सुप्रीम कोर्ट की 1774 में बन गया था ये। और इसके पहले न्यायाधीश कौन थे? एलिजा इम्पे थे, हम जानते हैं एलिजा इम्पे पहले न्यायाधीश थे। इसका क्षेत्राधिकार क्या था? इसका क्षेत्राधिकार कलकत्ता में थी, तो कलकत्ता में रहने वाले सभी, कलकत्ता में रहने वाले सभी, सभी का मतलब है चाहे वो भारतीय हों चाहे वो अंग्रेज हों, सभी इसके अधीन आते थे। यानी कलकत्ता में रहने वाले सभी मामले जो है यही सुनता था उच्चतम न्यायालय। अब मान लो कोई कलकत्ता के बाहर है, कलकत्ता के बाहर क्या होगा? यदि दोनों पक्ष सहमत हों तब कलकत्ता के बाहर के मामले भी सुने जाते थे। तो आप समझ गए होंगे कलकत्ता के बाहर के मामलों में जब दोनों पक्ष राजी हों तभी सुने जाते थे, ऐसे नहीं सुने जाते थे। ठीक बात है। अब इसकी कमी क्या रही मैं आपको बता देता हूँ। मैंने आपको बताया एक तरफ था सदर निजामत और सदर दीवानी, और इसका झगड़ा हो गया आपका सुप्रीम कोर्ट से, और ये कोई प्रशासन नहीं कर पाए। एक तरफ तो सदर निजामत में गवर्नर जनरल और परिषद थी और इधर आपका सुप्रीम कोर्ट था। तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों का क्षेत्राधिकार और सदर निजामत का क्षेत्राधिकार आपस में टकराता था। तो न्याय व्यवस्था को जो सही करने का प्रयास किया गया था वो एक तरह से अव्यवस्था फैल गई। बाद में आकर के कॉर्नवालिस इस व्यवस्था को एक चरणबद्ध तरीके से क्रमिक न्यायिक व्यवस्था की नींव डालेंगे। ठीक हो गई बात। तो ये आपको मेरे ख्याल से समझ आ गया होगा। उसके बाद में आगे चलता हूँ और देखते हैं कि वारेन हेस्टिंग्ज के क्या क्वेश्चन है। चलिए देखिए, वारेन हेस्टिंग्ज ने क्या किया था व्यापारिक सुधार के लिए। सबसे पहले अभी तक क्या होता था, जमींदार अपने क्षेत्र में चुंगी लेते थे। जमींदार व्यापार में ना जो माल आता जाता था उसकी चुंगी लेते थे जमींदार। तो इसने बंद कर दी चुंगी को, इन्हें बंद कर दिया, जमींदारों की शुल्क संग्रह चुंगी बंद कर दी और 5 केंद्र बना दिए कलकत्ता बंगाल के क्षेत्र में जहां पर चुंगी ली जाती थी। वो कहाँ होते थे? कलकत्ता, मुर्शिदाबाद, ढाका, पटना और हुगली, इन क्षेत्रों में ये चुंगी संग्रह केंद्र बना दिए थे। ठीक हो गई बात। अब उसके अलावा मैं आपको एक दो चीज और बता देता हूँ। गवर्नर जनरल वर्सेस उसकी परिषद, यहाँ पर एक बवाल विवाल हो जाएगा। बवाल क्या हो जाएगा आपको देख लीजिए। गवर्नर जनरल है वॉरेन हेस्टिंग, और आ, मैंने जब आपको कहा 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा गवर्नर जनरल और उसके सदस्य चार सदस्य परिषद बनाई गई थी। कितने मेंबर थे? चार सदस्य। चार मेंबर कौन थे? ये थे बारवेल, इन्हें समझ लीजिए आप, क्लेवरिंग, फ्रांसिस, ठीक है, बारवेल, क्लेवरिंग, फ्रांसिस और मॉनसन, मॉनसन, ये चार लोग थे। चार लोग तो ये हो गए, क्लेवरिंग, बारवेल, फ्रांसिस और मॉन, और एक गवर्नर जनरल हो गया ना, वन प्लस फोर, आप देख सकते हैं वन प्लस फोर हो गया है। तो वॉरेन हेस्टिंग के साथ बारवेल तो इनका मित्र था, तो इन दोनों के तो कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन जो ये तीन लोग थे ना, ये लोग शुरू से ही इनके मन में धारणा बनी हुई थी कि वॉरेन हेस्टिंग जो है करप्ट आदमी है। तो अब क्या हुआ, अब प्रावधान ये किया गया था जो भी निर्णय लिया जाएगा ना इन पांच सदस्य में, पांच में से वन प्लस चार है, चार में से निर्णय बहुमत से होगा। ठीक बात है, निर्णय बहुमत से होगा, यानी चार में से तीन जहां जाएंगे वहीं जाएगा। गवर्नर जनरल वोट जब करेगा जब निर्णायक मत होगा, यानी दो is equal to दो हो गए तो गवर्नर जनरल अपने वोट का प्रयोग करके जहां पर वोट देगा वहीं पर वही मामला माना जाएगा। तो हुआ क्या, ये तीन लोग तो वॉरेन हेस्टिंग के खिलाफ थे। अब वॉरेन हेस्टिंग काम नहीं कर पाया और बड़ी दिक्कतें खड़ी हो गई वॉरेन हेस्टिंग के सामने। ये टकराव इतनी बुरी तरह चलता रहा कि आप मानेंगे नहीं, थोड़ा सा 1776 में मानसेन की मानसेन की मृत्यु हो जाएगी, मानसेन की। तो गवर्नर जनरल ने यहां पर फायदा उठाया और निर्णायक मत के आड़ में वो दो हो गए, इधर दो हो गए, तो इनने गवर्नर जनरल ने बारवेल को मिला करके अपना काम चलाया था। चलिए ठीक बात है। उसके बाद मैं आपको एक दो चीज और बता देता हूं, फिर मैं आगे चलता हूं। आप जानते हैं इनके बीच में इतना झगड़ा हुआ कि मानसन की जगह जो आया था वो आया एडवर्ड व्हीलर। आप कहेंगे नया भी तो आदमी आया होगा एडवर्ड व्हीलर, ये भी मानसेन की तरह ही था, तो ये भी वॉरेन हेस्टिंग के खिलाफ था। ठीक होगी बात। तो इससे बड़ी दिक्कत होने लगी। तो इस परिषद ने पता है क्या किया, इस परिषद ने वॉरेन हेस्टिंग की जगह ना, वॉरेन हेस्टिंग की जगह नया गवर्नर जनरल बना दिया था और उसका नाम पता है क्या था, क्लेवरिंग था, क्लेवरिंग। लेकिन वॉरेन हेस्टिंग कहने लगा मैं इसे चार्ज ही नहीं दूंगा, मैं इसे कार्यभार ही नहीं सौंपूंगा। तो देखिए आप कितना झगड़ा हुआ, अंत में झगड़ा इतना बढ़ गया। आप जानते हैं फ्रांसिस जो सदस्य था ना, इसे गोली भी मार दी गई, इसे गोली लगी। फ्रांसिस को क्या लगी, गोली लगी। आप कहेंगे गोली लगी, हाँ। और पता है किसने चलाई, वॉरेन हेस्टिंग ने इसके ऊपर गोली भी चलाई। तो इतना झगड़ा था कि यहाँ पे प्रशासन क्या अव्यवस्था फैली हुई थी, आप समझ सकते हैं।
ठीक होगी बात। तो मैंने आपको बताया कि इनके बीच में जो विवाद था। चलिए अब मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ। वारेन हेस्टिंग्ज पर ना इंग्लैंड में मुकदमा चला था, मुकदमा महाभियोग, ठीक बात है। अब महाभियोग किस पे चला था? वारेन हेस्टिंग्ज पर। किसने चलाया था? चलाने वाले व्यक्ति थे बर्क। आप कहेंगे क्या मामला था, मैं आपको बताता हूँ। देखिए वारेन हेस्टिंग्ज ना बड़ा करप्ट आदमी था। इसने क्या किया, बनारस के राजा थे जिसका नाम था चैत सिंह, ठीक बात है। चैत सिंह को इन्होंने पहले ये अवध के अधीन था, बाद में दबाव बना करके अपने अधीन ले लिया और इससे कहा गया कि आपको साढ़े बाईस लाख रुपए साल का देना है, ठीक बात है, इसके अलावा आपसे कुछ नहीं कहा जाएगा। बनारस के राजा ने कहा ठीक है, मैं आपको साढ़े बाईस लाख रुपए देता रहूंगा। गवर्नर जनरल पता है क्या करता था वारेन हेस्टिंग्ज? वारेन हेस्टिंग्ज साढ़े बाईस के अलावा और मांग करने लगा, कहने लगा युद्ध के लिए पांच लाख रुपए दो। उसने पांच लाख रुपए नहीं दिए ना तो उसके ऊपर दो लाख का जुर्माना लगा दिया। अब क्या नाम है, ये बनारस का राजा चैत सिंह बहुत परेशान हो गया, आप मानेंगे नहीं। इसने पता क्या किया, राजा चैत सिंह ने दो लाख रुपए दिए वारेन हेस्टिंग्ज को रिश्वत के रूप में कि आप मेरे से और मांग मत करो, आप अपने पास रख लो। वारेन हेस्टिंग्ज ने दो लाख की रिश्वत भी रख ली अपने पास और अपनी मांग को जारी रखा, कहा कि आप इतनी सेना दो, इतना वो दो, मराठा युद्ध हो रहा है, आप हमें सेना दो। तो आप जानते हैं बनारस के राजा चैत सिंह ने एक दिन अपनी पगड़ी इसके पैरों में रख दी थी वारेन हेस्टिंग्ज के, लेकिन वारेन हेस्टिंग्ज तब भी नहीं माना। अंततः इसके ऊपर जुर्माना लगा लगा के बनारस के राज्य को ही ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया। तो आप समझ गए करप्शन का तरीका। ऐसा ही एक मामला हुआ अवध की बेगम का मामला, ये भी वारेन हेस्टिंग्ज के ऊपर आरोप है। ये जो दो आरोप हैं इन्हीं के ऊपर, वारेन हेस्टिंग्ज के ऊपर महाभियोग चलेगा इंग्लैंड में। अवध की बेगम का मामला क्या था आप जानते हैं। चलिए देखिए वारेन हेस्टिंग्ज ने क्या कर रखा था, अवध में सेना रखी हुई थी। किसकी? ब्रिटिश सेना रखी हुई थी अवध में। अब ब्रिटिश सेना अवध में रखी हुई थी, इसका खर्चा होता था पंद्रह लाख रुपए। मतलब बिना अवध की मर्जी के कह दिया कि आपकी सुरक्षा के लिए हम आपके यहाँ सेना रख रहे हैं और आपको पंद्रह लाख रुपए देने पड़ेंगे। चलिए ये तो खामा खामे हो गया ना। अब पंद्रह लाख रुपए देने के चक्कर में पंद्रह लाख रुपए दिए नहीं गए, तो पंद्रह लाख रुपए नहीं दिए गए तो अवध का जो नवाब था, नवाब का नाम था आसफुद्दौला, ठीक बात है, आसफुद्दौला। आसफुद्दौला पर दबाव बनाया गया और इन्होंने पता है क्या किया, इन्होंने अवध की जो औरतें बेगम थी पुरानी, बुढ़ी औरतें जवान सब, उनके सारों के अकाउंट खोले गए, ठीक बात है, सारे के सारे खजाने निकाल लिए गए, महिलाओं का गुप्त धन निकाला गया। और पता है अवध की बेगम को लूटा गया वहां पे महल में और एक सौ पांच लाख रुपए प्राप्त किए गए। और पता है इस एक सौ पांच लाख रुपए से ब्रिटिश सरकार ने, ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना कर्जा उतारा था। आप समझ गए, ऐसे ही नहीं कहते कि भारत सोने की चिड़िया थी। इन्होंने देखिए कैसे लूटा है, तो आप देख सकते हैं पूरा का पूरा कैसा मामला था अवध की। इन्हीं दो मामलों के ऊपर इसके ऊपर केस चला था। और देख लेते हैं वारेन हेस्टिंग्ज के समय के देखिए, वारेन हेस्टिंग्ज के समय साहित्य के क्षेत्र में चार्ल्स विल्किंसन ने गीता का अनुवाद किया था। किसने किया था? चार्ल्स विल्किंस विल्किंस ने गीता का अनुवाद किया था। और गीता का अनुवाद किया था, इसकी प्रस्तावना वॉरेन हेस्टिंग्ज ने लिखी थी। प्रस्तावना किसने लिखी थी? वॉरेन हेस्टिंग्ज ने लिखी थी। वॉरेन हेस्टिंग्ज ने लिखी थी। इसके अलावा चार्ल्स विल्किंसन ने और क्या किया था? चार्ल्स ने, चार्ल्स विल्किंस ने, ठीक बात है, आ, गीता का भी अनुवाद किया था। अनुवाद गीता का तो किया ही था, साथ में हितोपदेश, नारायण पंडित की पुस्तक है हितोपदेश, उसका भी इसने अनुवाद कराया था। चलिए ठीक बात है। इसके अलावा एक व्यक्ति था जिसका नाम था हॉल हेड। हॉल हेड ने संस्कृत की व्याकरण बनाई थी इस समय, संस्कृत की व्याकरण, ठीक बात है। इसके अलावा हॉल हेड ने बनाई थी। इसके अलावा अगर जो मैं बात करूं चार्ल्स विल्किंस की, चार्ल्स विल्किंस का एक और काम था, वो आप देख लीजिए। इसने क्या किया था, फारसी व बंगाली के ढलाई अक्षर का आविष्कार किया था, ढलाई अक्षर का आविष्कार किया था। ठीक बात है, आप जानते ही हैं ये सारे के सारे काम वारेन हेस्टिंग्ज के समय हुए। वारेन हेस्टिंग्ज पर बर्क ने क्या चलाया था? महाभियोग चलाया था। ठीक होगी बात। और मैं वारेन हेस्टिंग्ज के आपको सुधार बता चुका हूं। वारेन हेस्टिंग्ज ने 1772 में पंचवर्षीय व्यवस्था में आपको भूमि सुधार में सारा बता चुका हूं। पंचवर्षीय व्यवस्था किसने चलाई थी? वारेन हेस्टिंग्ज ने, जो 1776 में एक वर्षीय कर दी गई थी, भूमि को ठेके पर देने की। ये सारा मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं, जिसमें मैंने आपको इजारेदारी व्यवस्था पढ़ाई थी। ठीक होगी बात। चलिए उसके बाद मैं नेक्स्ट चलता हूं। नेक्स्ट गवर्नर जनरल, मेरे ख्याल से सभी क्वेश्चन हो गए होंगे, आप देखते हैं वारेन हेस्टिंग्ज के समय के सभी क्वेश्चनों को हो गया होगा पूरा, है ना। तो आप चलिए मैं नेक्स्ट चलता हूँ। नेक्स्ट गवर्नर जनरल कौन है मेरे? जॉन मेफरसन। अस्थायी रूप से नियुक्त हुए थे जॉन मेफरसन पिचासी से छियासी तक, जब वारेन हेस्टिंग्ज यहाँ से चले गए थे। फिर आएंगे कॉर्नवालिस। ठीक बात है। देखिए कॉर्नवालिस को भारत में, पहले मैं यहाँ पढ़ता हूँ, भारत में पुलिस सेवा और सिविल सेवा का जनक माना जाता है। ये पेपर में कॉमन क्वेश्चन में ग्रुप सी वगैरह में एमसीक्यू में आ जाता है ये क्वेश्चन। ठीक बात है। इसके समय में पहले देख लेते हैं, तीसरा ओंगल मैसूर युद्ध हुआ। आप जानते हैं श्रीरंगपट्टनम की संधि होगी। मैं ओंगल मैसूर युद्ध में आपको पढ़ा चुका हूं। इसमें तीन लाख रुपए देना पड़ेगा, टीपू हार जाएगा, अपने दो लड़कों को गिरवी रखेगा, अपना आधा राज्य दे देगा अंग्रेजों को। ठीक बात है। आ, फिर सत्रह सौ तिरानवे में इसने बंगाल, बिहार, उड़ीसा में स्थायी बंदोबस्त लागू किया था। आप जानते हैं, मैंने आपको बताया था एक बटे ग्यारह लगभग और दस बटे ग्यारह, एक बटे ग्यारह भाग जमींदारों को मिल रहा था और दस बटे ग्यारह भाग कंपनी खाते में जा रहा था। ये भी हम पूरी चर्चा कर चुके हैं, स्थायी बंदोबस्त या इस्तिमरारी बंदोबस्त या जमींदारी बंदोबस्त। कॉर्नवालिस को जिले में पुलिस थानों का संस्थापक मानते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। अभी चर्चा करते हैं कॉर्नवालिस की। तो कॉर्नवालिस के और कौन से क्वेश्चन है वो देख लेते हैं। देखिए मैं इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ आपको, वो है कॉर्नवालिस कोड। ये कभी कभी मेंस में भी आया हुआ है। कॉर्नवालिस कोड क्या है, मैंने आपको बताया वारेन हेस्टिंग्ज ने न्यायिक प्रणाली की शुरुआत की थी। कॉर्नवालिस कोड क्या करेगा, कॉर्नवालिस क्या इसका न्यायिक व्यवस्था को सुचारू रूप देगा, ठीक बात है। तो आप कहेंगे कैसे देगा, पहले एक क्वेश्चन पे बात करता हूं फिर मैं आता हूं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कॉर्नवालिस ने जिले के समस्त अधिकार जिला कलेक्टर को दे दिए। अब आप कहेंगे इसका क्या मतलब है, इसे ही मैं एक्सप्लेन करूंगा, यहीं से कॉर्नवालिस कोड निकालूंगा। देखिए जो जिला कलेक्टर है ना, कलेक्टर को, कलेक्टर क्या करता है, कलेक्ट, कलेक्ट का मतलब राजस्व इकट्ठा करना था। अब राजस्व इकट्ठा करने का ये काम था इसका, और इसके साथ साथ ये न्यायाधीश भी बना दिया गया। अब आप कहेंगे न्यायाधीश बना दिया गया, इसका मतलब यानी कि दीवानी और फौजदारी मामलों का, यानी कि जितने पैसों को लेन देन है और जो फौजदारी के मामले, वो सारे के सारे मामले अब कलेक्टर ही देखता था जिले में, न्यायाधीश भी है और कलेक्टर भी है। तो ये तो बड़ी दिक्कत हो गई। आप कहेंगे कैसे, मैं आपको बताता हूं कैसे दिक्कत हो गई, आप समझिए इसे, है ना। दिक्कत ऐसे हो गई कि भाई साहब आपने कलेक्टर का पद बना दिया, कलेक्टर क्या करेगा, कलेक्टर राजस्व इकट्ठा करता है ना। अब राजस्व इकट्ठा करता है तो अब मान लो राजस्व इकट्ठा करने में किसानों को दिक्कत हो रही है। अब किसानों को दिक्कत हो रही है राजस्व इकट्ठा करने में, तो किसान अपनी क्या करेंगे, शिकायत करेंगे। अब शिकायत किससे करें, शिकायत करनी पड़ेगी कलेक्टर से, और शिकायत किससे है, शिकायत भी कलेक्टर से है। अब देखिए ये कैसा मामला हुआ, मतलब जिसके जिसके पास शिकायत लेकर जानी है और जिसके विरुद्ध शिकायत करनी, दोनों एक ही व्यक्ति, तो शिकायत कैसे होगा। तो ये तो न्याय नहीं, बड़ा अन्याय हो रहा था, ठीक बात है। ये बड़ी दिक्कत हो गई और आ, बहुत ज्यादा परेशानी होने लगी, ठीक बात है। तो और इसके अलावा क्या किया था इसने, जिले की दीवानी मामले सारे इसके हाथ में आ गए और फौजदारी मामले भी आ गए। और जिले में इससे पहले फौजदारी अदालतें होती थी, मैंने आपको ये पढ़ाया था वारेन हेस्टिंग्ज में, जिले फौजदारी अदालतें इसने समाप्त कर दी। और इसके अलावा चार भ्रमण न्यायालय बनाए। कौन से न्यायालय बनाए, चार भ्रमण न्यायालय बनाए, ठीक बात है। ये क्या करते थे, तीन तो बंगाल में थे और एक बिहार में था। पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है कि सर्किट न्यायालय या भ्रमण न्यायालय किसने बनाए थे, तो इन चारों भ्रमण न्यायालयों में न्यायाधीश होते थे यूरोपीय। कौन होते थे, यूरोपीय न्यायाधीश होते थे, ठीक बात है। इनकी सहायता के लिए काजी और मुफ्ती होते थे। तो इस व्यवस्था से जो अव्यवस्था उपजी, पहले कॉर्नवालिस ने खुद इसे लागू किया, फिर इस व्यवस्था को सुधारने के लिए सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस ने क्या किया, कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस कोड लागू किया।
ठीक बात है, क्या लागू किया? कॉर्नवालिस कोड। अब आप कहेंगे कॉर्नवालिस कोड क्या है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे पृथक्करण के सिद्धांत पर है। अब आपको ये समझ आ गया तो आप समझिए सारा समझ आ गया कॉर्नवालिस का हिसाब। पृथक्करण का सिद्धांत क्या है? देखिए कॉर्नवालिस ने इससे पहले क्या किया था, कॉर्नवालिस ने इससे पहले अगर आपने ध्यान दिया हो, कॉर्नवालिस ने आ, मतलब सारे के सारे आर्थिक मामले भी एक ही व्यक्ति कर रहा था कलेक्टर, और न्यायिक मामले भी। अब ये दोनों अलग अलग थे, दोनों होने चाहिए अलग अलग, ये दोनों एक ही हो गए थे। तो कॉर्नवालिस ने इन्हें क्या कर दिया, इन्हें पृथक कर दिया कि भाई साहब जो कर कलेक्ट करेगा वो न्याय का काम नहीं करेगा। यही कॉर्नवालिस कोड है, यानी कि कर प्रशासन तथा न्याय का पृथक्करण ही क्या है, पृथक्करण ही कॉर्नवालिस कोड है। आप समझ गए होंगे। तो कॉर्नवालिस कोड के तहत उसने क्या किया पहले आप वो समझ लीजिए। ठीक बात है, उसने कलेक्टर को सारे के सारे न्यायिक अधिकार समाप्त कर दिए गए। ठीक बात है, नंबर एक हम कहेंगे कलेक्टर के आ, क्या नाम है, न्यायिक अधिकार समाप्त। आप समझ गए होंगे। ठीक बात है, कलेक्टर के सारे के सारे न्यायिक अधिकार जो हैं समाप्त हो गए, आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, अब क्या हो गया, अब जिला न्यायाधीश बनाए गए। ठीक बात है, जिले के अलग न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई। ठीक बात है, ठीक बात है, जिला न्यायाधीश की नियुक्ति की गई। जिला न्यायाधीश क्या करते थे, जिला न्यायाधीश न्याय का काम करते थे और कलेक्टर कर का काम देखता था। इसने क्या करा, अब मैं आपको बता देता हूं, वो देख लीजिए आप। कॉर्नवालिस जाना जाता है दीवानी अदालतें, यानी आर्थिक मामलों की ना अदालतों की क्रमबद्ध श्रृंखला के लिए जाना जाता है कॉर्नवालिस, श्रृंखला के लिए। ठीक होगी बात। क्या किया इसने, देखिए सबसे नीचे होते थे मुंसिफ, मुंसिफ में होते थे भारतीय, ये पचास रुपए तक का मामला सुनते थे, भारतीय होते थे। इसमें कौन है, इंडियन है। मुंसिफ के ऊपर होता था रजिस्ट्रार, रजिस्ट्रार में होते थे यूरोपीय। ठीक होगी बात। और ये दो सौ रुपए तक के मामले सुनते थे रजिस्ट्रार। अब रजिस्ट्रार से ऊपर होती थी जिला अदालत। ठीक है, जिला अदालत होती थी। जिला अदालत कहाँ कहाँ थी, चार थी ये, कहाँ, ढाका, मुर्शिदाबाद, ढाका मुर्शिदाबाद, कलकत्ता और पटना। ठीक होगी बात। ये सारे के सारे दीवानी न्यायालय कर रहे हैं। तो उसके बाद क्या होता था, अगर आप देखें जिला न्यायालय के बाद उसके ऊपर होता था सदर दीवानी। देखिए मैं दोबारा लिख देता हूँ, मुंसिफ का हो गया, मुंसिफ से ऊपर अगर जो मैं बात करूँ तो हो गया रजिस्ट्रार। ठीक बात है, रजिस्ट्रार के ऊपर हो गया जिला न्यायालय, जिला न्यायालय मैंने कहा चार थे, और जिला न्यायालय के ऊपर होता था सदर दीवानी अदालत, ठीक बात है। अब सदर दीवानी अदालत में कौन बैठता था? सदर दीवानी अदालत जो जिला न्यायालय था, जिला न्यायालय दो हज़ार तक के मामले सुनता था, ठीक बात है। रजिस्ट्रार जो सुनता था वो 200 तक के मामले सुनता था और ये 50 रुपए तक के मामले सुनता था। यहाँ पर इंडियन होते थे, बाकी सब जगह पे यूरोपीय होते थे, ठीक बात है, भारतीय यहाँ पे होते थे। सदर दीवानी अदालत में गवर्नर जनरल और उसकी परिषद न्याय का काम करती थी, ठीक होगी बात। और इसके ऊपर अपील जो होती थी, यहाँ पे पाँच हजार तक के मामले थे गवर्नर जनरल के पास। इसके ऊपर जो अपील होती थी वो ब्रिटेन में सम्राट के पास होती थी और पाँच हजार से ऊपर के मामले सुनता था सम्राट, ठीक बात है। तो आप देख सकते हैं एक क्रमबद्ध चेन बनाई है किसने, कॉर्नवालिस ने। इसलिए भारत में न्यायिक प्रणाली का जनक तो वारेन हेस्टिंग्ज है, लेकिन न्याय की श्रृंखलाबद्ध कड़ी बनाने का जनक जो है आपका वॉरेन कॉर्नवालिस जाना जाता है। इसके अलावा इन्होंने फौजदारी में भी सुधार किए। आप कहेंगे फौजदारी में क्या सुधार दी? देखिए अभी तक होता था हमारे यहाँ पे सजा अंग भंग होती थी, सब समाप्त कर दी। खून का बदला खून, ये सारा का सारा क्या कर दिया, समाप्त कर दिया गया, ठीक बात है। तो यानी कि आधुनिक प्रणाली को शुरू किया गया है। तो आप देख रहे हैं पुलिस प्रणाली, न्यायिक प्रणाली कॉर्नवालिस के द्वारा बड़ा सुधार किया जा रहा है, ठीक होगी बात। चलिए मैं आगे चलता हूं अगले गवर्नर जनरल पे, कॉर्नवालिस। सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे कॉर्नवालिस भूमि सुधार के लिए, न्यायिक सुधार के लिए, पुलिस सुधार के लिए। तो आप देखिएगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट की अगर जो मैं बात करूं, नेक्स्ट आ गए sir जॉन शोर। Sir जॉन शोर के समय का एक युद्ध है जिसका नाम है खारदा का युद्ध। इन्होंने अहस्तक्षेप की नीति शुरू की, यानी कि किसी के मामले में इंटरफेयर हम नहीं करेंगे। यहीं से शुरू होती है जॉन शोर की हस्तक्षेप की नीति। लेकिन खारदा के मामले में जॉन शोर ने बड़ा ही खराब किया। खारदा का युद्ध सत्रह सौ पचानवे मराठों और निजाम के बीच हुआ था। निजाम अंग्रेजों के अधीन था, मराठों ने खूब लूटपाट की थी, लेकिन खारदा के युद्ध इनके समय हुआ था, लेकिन इसने कुछ नहीं किया था जॉन शोर ने। ये आपको ध्यान रखना चाहिए। खारदा का युद्ध मराठों ने निजाम को लूटा था। और मैं आपको बता दूं, अंतिम युद्ध था मराठों का जिसमें मराठे इकट्ठे होकर लड़े थे। सारे मराठा के जितने भी वर्ग थे, होलकर, सिंधिया, ये सारे इकट्ठे होकर निजाम के विरुद्ध लड़े थे और जीते थे, लूटपाट की थी। चलिए उसके बाद अलर्ट क्लार्क रहे हैं, अस्थायी रहे हैं गवर्नर जनरल, बंगाल के गवर्नर जनरल पढ़ रहे हैं हम, अस्थायी हैं। चलिए उसके बाद वेलेजली, वेलेजली सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच तक रहे हैं, बिल्कुल ठीक बात है। ये अपने आप को क्या कहते हैं, बंगाल का शेर कहते हैं। देखिए पहले मैं आपको एक चीज बताऊं वेलेजली की, फिर चलिए वेलेजली ने एक चीज बता देता हूं मैं आपको वेलेजली की, फिर मैं आगे चलता हूं। वेलेजली जो है अक्टूबर सत्रह सौ इक्यासी में ये अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम संग्राम में जॉर्ज वॉशिंगटन वर्सेस वेलेजली, ठीक बात है। नहीं सॉरी, मैं गलत बोल रहा हूँ, मैं इसे काट रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ मैं, ठीक होगी बात, मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा, मैं गलत बोल रहा हूँ। पहले जो वेलेजली को देख लेता हूँ मैं। वेलेजली ने सहायक सन्धि प्रणाली शुरू की, बिल्कुल ठीक बात है। भारत में सहायक सन्धि प्रणाली का प्रयोग वेलेजली से पहले फ्रांसीसी डुप्ले कर चुका था। अब आप कहेंगे सहायक सन्धि क्या होती थी, देखिए पहले कि मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। पहले ये क्या करते, सहायक सन्धि के ना चार चरण माने गए हैं। सहायक सन्धि को आप समझ लीजिए। देखिए पहले क्या करा, पहले आ, मित्र राजा, मान लीजिए अंग्रेजों का मित्र राजा अवध है, तो मित्र राजा को क्या करेंगे, मित्र राजा को सहायता देंगे युद्ध में, ठीक बात है। फिर दूसरा आ, उनके राज्य में अपना सेना रखेंगे, ठीक बात है। तीसरा, मित्र राजा को सहायता, फिर सेना रखने के बदले उनसे क्षेत्र ले लेंगे, ठीक बात है, और फिर उसके द्वारा उसका राज्य ही हड़प लेंगे। ये सहायक सन्धि है पूरी पूरी, पूरा का पूरा इसका विस्तार हो जाता है। तो सहायक सन्धि प्रणाली के अंतर्गत क्या होता था, पहले मित्र राजाओं की तरफ से आप उसकी आ, उसके युद्ध में सहायता लीजिए, युद्ध में सहायता करो। अवध का युद्ध मान लो बंगाल से हो रहा है, तो अवध के मित्र अंग्रेज है, तो अंग्रेजों ने कहा हम आपके पीछे से सहायता करेंगे। बाद में कह दिया सेना किराए पर देंगे। ये एक्चुअल में सहायता करना सेना किराए पर देना था, और सबसे पहले जो सेना किराए पर दी थी वो डुप्ले ने ही दी थी। उसके बाद इसलिए सहायक सन्धि का प्रारंभिक चरण का जनक जो है वही माना जाता है डुप्ले। फिर हम आपकी तरफ से युद्ध में भाग लेंगे, फिर आपके राज्य में सेना रखेंगे, फिर हमारी सेना के लिए आपको खर्चा उठाना पड़ेगा, आप अपनी सेना को समाप्त कर दीजिए, हम आपकी सेना रखेंगे आपके लिए और आपके राज्य में रखेंगे, आपकी सुरक्षा करेंगे, आपके विदेशी संबंध भी अंग्रेजों के अधीन हो जाएंगे। ये सहायक सन्धि के पड़ाव थे, ठीक बात है। तो डुप्ले ने सबसे पहले अपनी सेना किराए पर देनी शुरू की थी, इसलिए सहायक सन्धि का जनक को डुप्ले को माना जाता है, लिखा हुआ है। तो भारत में सहायक सन्धि का प्रयोग कौन करेगा, वेलेजली करेगा, बिल्कुल ठीक बात है, आप समझ गए होंगे। वेलेजली, वेलेजली की सहायक सन्धि जो की गई, तो मैंने आपको बताया सहायक सन्धि का सेंस क्या है। सहायक सन्धि का सेंस यही है कि मित्र राजाओं को निशस्त्र कर दो और उसकी सारी सुरक्षा का दायित्व अपने ऊपर ले लो और उसके नाम पे सेना रखो और उसका खर्चा अपने आप से उठा, उसके खर्चे पे अपनी सेना बढ़ाओ। तो सहायक सन्धि में सत्रह सौ अट्ठानवे में सबसे पहले हैदराबाद सहायक सन्धि करेगा, ठीक बात है। सत्रह सौ निन्यानवे में मैसूर, जब टीपू हार जाएगा तो वहां पे आ, पुराने ओडिया वाडियार वंश के राजा को बिठा देंगे और उससे सहायक सन्धि पर साइन करा लेंगे। अट्ठारह सौ में अवध। तो इस तरह से सहायक सन्धि अलग अलग राज्यों ने अलग अलग समय में अपनाई। तो आप केवल ये याद कर लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा, ठीक होगी बात। चलिए तो मैं नेक्स्ट आता हूँ, क्या लिखा है उसमें आप वो देखिए।
ये लिखा हुआ है हैदराबाद, मैसूर, तंजोर, अवध, जोधपुर, भरतपुर, पेश है ना, पेशवा। इन्होंने क्या करी, इन्होंने पेशवा, ये पेशवा ने सहायक सन्धि स्वीकार की है, बिल्कुल ठीक बात है। चलिए, वेलेजली ने 1800 में देखिए इंग्लैंड से जो यहाँ पर नियुक्त होते थे ना, उनके लिए नागरिक सेवा के लिए एक ना ट्रेनिंग सेंटर बनाया था बंगाल में। मैंने पहले भी डिस्कस किया, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी इसने। लेकिन हुआ क्या, इंग्लैंड में ना विद्रोह हो गया। इंग्लैंड में विद्रोह होने के बाद इसे 1806 में बंद कर दिया गया और इसे इंग्लैंड शिफ्ट कर दिया गया। ठीक बात है, तो याद रखिएगा। वेलेजली ने ही चौथा ओंगल मैसूर युद्ध लड़ा था 1799 में, टीपू लड़ते हुए मारा जाएगा। आप देख सकते हैं, मैंने पिछली वीडियो में पढ़ाया हुआ है। और इनके समय दूसरा ओंगल मराठा युद्ध होगा 1803 से 1805। ये मराठा युद्ध में मैं आपको पूरा डिटेल से पढ़ा चुका हूँ। चार पांच संधियां हुई थी इस युद्ध के बाद, वो हम देख चुके हैं। वेलेजली के द्वारा कौन कौन सी संधि की गई थी, बसीन की संधि है ना, राजपुर घाट की संधि आदि आदि संधियां हुई थी। तो आप देखिएगा, मैंने ओंगल मराठा युद्ध में उन संधियों को एक्सप्लेन किया है, क्या कारण था वो सारा बता रखा है। चलिए, वेलेजली के संबंध में यही क्वेश्चन है, मैं आपको बता दिए। चलिए नेक्स्ट चलता हूँ मैं, आइए मेरे साथ। चलिए अब बात कर रहा हूँ कॉर्नवालिस की। तो कॉर्नवालिस 1805 में दोबारा आया कॉर्नवालिस, आप जानते हैं जब ये 1786 से 1793 में रहा था हमारे यहाँ पे, बाद में 1805 में कॉर्नवालिस को दोबारा भेजा गया गवर्नर जनरल बना करके, बंगाल का गवर्नर जनरल। इसकी ना यही मृत्यु हो जाएगी और इसका गाजीपुर उत्तर प्रदेश में मकबरा है, गाजीपुर उत्तर प्रदेश में इसका मकबरा है। कॉर्नवालिस के बारे में ही मैं बता रहा था पहले। देखिए 1781 में कॉर्नवालिस ना जॉर्ज वॉशिंगटन से हार के आया था इंग्लैंड में, वहां पे अमेरिका में। जॉर्ज वॉशिंगटन वर्सेस कॉर्नवालिस हुआ था और कॉर्नवालिस ने वहां पे सरेंडर किया था, हथियार डाले थे जॉर्ज जॉर्ज वॉशिंगटन के सामने, युद्ध हुआ था इनके बीच में। तो मैं वही बता रहा था, वो आप देख लीजिएगा। कॉर्नवालिस का ये पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है कि भारत में किस गवर्नर जनरल का मकबरा है, गाजीपुर में है। गाजीपुर में इनकी मृत्यु हो गई थी, बुखार से हो गई थी, ठीक है, वैसे नहीं मारा था, बुखार से हुई थी कॉर्नवालिस की मृत्यु। चलिए नेक्स्ट चलता हूं मैं, जॉर्ज वार्लो। जॉर्ज वार्लो 1805 से 7 तक रहे। देखिए आप जानते हैं आ, भारत में अभी हमने पीछे पढ़ा कि ये आपने पढ़ा कि दूसरा ओंगल मराठा युद्ध 1803 से 1805 हुआ। वेलेजली 1805 में चले जाएंगे, तो वेलेजली चले जाएंगे तो 1805 में जब जॉर्ज वार्लो आ जाएंगे, कॉर्नवालिस की भी मृत्यु हो जाएगी, तो उसके बाद जॉर्ज वार्लो आएंगे। तो सबसे लास्ट में ओंगल मराठा युद्ध में होलकर से जो संधि है वो कौन करेंगे, वो जॉर्ज वार्लो ही करेंगे, याद रखिएगा, राजपुर घाट की संधि। और होलकर भी मराठा का पार्ट होगा होलकर भी। तो होलकर भी क्या करेगा? होलकर भी अंग्रेज़ों के सामने हथियार डाल देगा और राजपुर घाट की संधि होगी। पेपर में कई बार पूछा गया है। एक्चुअल में बाकी सारी संधियाँ तो वेलेजली के समय हुई तो लोग घबरा जाते हैं और सोचते हैं होलकर ने भी वेलेजली से संधि की होगी। नहीं तो गलत हो जाता है ये क्वेश्चन, इसलिए पेपर वाला इस क्वेश्चन को डाल देता है। इसके समय 1806 में वेल्लूर में सिपाही सिपाही विद्रोह हुआ था। वेल्लूर कहाँ है? वेल्लूर मद्रास की एक जगह है है ना? मैं आपको जरा सा बता देता हूँ। ये तो बंगाल का गवर्नर जनरल कौन है? बंगाल का गवर्नर जनरल है आपका जॉर्ज बार्लो। लेकिन इस समय मद्रास में गवर्नर होते थे। इस समय मद्रास का गवर्नर जो है वो है विलियम बेंटिंक। विलियम बेंटिंक है इस समय मद्रास का गवर्नर। तो इसके समय में जो विद्रोह होगा उसी का नाम है वेल्लूर विद्रोह। ठीक होगी बात? तो आप उसे ही देख लीजिए, वेल्लूर विद्रोह की बात कर रहा हूँ मैं। आप कहेंगे वेल्लूर विद्रोह क्यों हुआ, ये भी हमें जानना चाहिए। देखिए, वेल्लूर विद्रोह होने का कारण ये होगा, जॉर्ज जो मद्रास का गवर्नर होगा, मद्रास का गवर्नर होगा विलियम बेंटिंक, वो बाद में वापस भारत का गवर्नर जनरल बन के आएगा। तो विलियम बेंटिंक कहेगा, सैनिक जो है टीका, पगड़ी, कड़ा, ये सब नहीं पहन सकते, यानी धार्मिक चिन्हों का प्रयोग नहीं कर सकते सैनिक, जो भारतीय सैनिक ब्रिटिश सेना में थे। तो उसके कारण से सिपाही जो है विद्रोह कर देंगे, उसे ही वेल्लूर विद्रोह बोला जाएगा। ठीक होगी, मैं समझता हूँ आप समझ गए होंगे। चलिए, तो नीचे राजपुर घाट की संधि भी दे रखी है, आप देख सकते हैं, लिखा है, ये धेलकर नहीं है, ये होलकर है। होलकर और जॉर्ज बार्लो के बीच हुई थी राजपुर घाट की संधि। तो मैंने जॉर्ज बार्लो से संबंधित आपको क्वेश्चन बता दिए। चलिए मैं आगे चलता हूँ और हम आगे आते हैं लार्ड मिंटो पे। देखिए, लार्ड मिंटो 1807 से 1813 तक आएगा। इसके समय की महत्वपूर्ण विशेषता है, एक तो है अमृतसर की संधि। पीछे मैं आपको सिख पढ़ाए थे तो सिख में रणजीत सिंह पढ़ाया था। मैंने आपको कहा था लार्ड मिंटो ने किसे भेजा था? लार्ड मिंटो ने मेटकाफ को भेजा था अमृतसर की संधि करने के लिए। और इस संधि के द्वारा क्या हुआ था? सतलज नदी को सिखों और अंग्रेजों की सीमा मान लिया गया था। कहा गया था सतलज के पश्चिम का क्षेत्र सिखों का है और सतलज के पूर्व का क्षेत्र आपका ब्रिटिश सरकार का है, यानी दोनों एक दूसरे के क्षेत्र का अतिक्रमण नहीं करेंगे। लार्ड मिंटो के समय 1813 का एक मिंटो के समय एक्ट, चार्टर एक्ट भी पारित हुआ था, उसे मैं चार्टर एक्ट में डिस्कस करूँगा। 1813 का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक होगी बात। तो चलिए मैं इसे यहाँ पर रोक देता हूँ। देखिए वीडियो बड़ी हो गई, लगभग एक घंटे की होने जा रही है। तो आपको अच्छी लगे तो बताइएगा, तब मैं आगे की वीडियो डालूँगा। कोई भी डाउट हो, क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा। अगर अच्छी लगे तो ईमानदारी से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, तो आपको अच्छी वीडियो मिलेगी और आगे के लिए तो please like, share and subscribe जरूर करिएगा। कमेंट जरूर करा करें, जिससे मैं समझ पाऊँ कि आपको दिक्कत तो नहीं हो रही है। ठीक है, thank you.